तो बीरगांव के गांधीनगर में बीजेपी नेताओं का डेरा डाला हुआ है। फर्जी वोटिंग रोकने के लिए बीजेपी के नेताओं ने गांधीनगर में डेरा जमाया हुआ है। बीरगांव निगम चुनाव प्रभारी नारायण चंदेल, अजय चंद्राकर यहाँ पर मौजूद हैं और वार्ड में फर्जी वोटर लिस्ट की बीजेपी ने शिकायत की थी और शिकायत को खारिज कर दिया गया, जिसके बाद यहाँ पर नेता नजर आ रहे हैं। बीजेपी नेताओं ने यहाँ डेरा डाला हुआ है और बता दें कि लगातार फर्जीवाड़े की खबरें भी सामने आ रही थी और बीजेपी का आरोप था कि फर्जी वोटर लिस्ट यहां पर जारी हुई है, जिसके चलते अब बीजेपी खुद यहां पर सिक्योरिटी के तौर पर बैठी हुई है।
बीरगांव में मतदान जारी है और बीरगांव में जिस बड़े मुद्दे को बीजेपी ने प्रमुखता से उठाया था, उस वार्ड में बीजेपी के प्रमुख नेता पहुंचे हुए हैं। क्या फर्जी मतदान की उन्हें आशंका है, इस संबंध में बात करेंगे प्रभारी जो हैं अजय चंद्राकर जी। चंद्राकर जी, आप लोग ने जिस मुद्दे को उठाया था कि फर्जी मतदान हो सकता है या वोटर लिस्ट गड़बड़ी है, उसका निराकरण तो हो गया था। आप लोग इस वार्ड में आए हैं, क्या आप लोग को आशंका लग रही, क्या ऑब्जर्व?
वोटर लिस्ट का निराकरण नहीं हुआ। जो वोटर लिस्ट में हमने फर्जी कहा, उसको प्रशासन ने या निर्वाचन आयोग ने, एआरओ ने, आरओ ने सही माना। हमारी आपत्ति को सही नहीं माना उनने। बहरहाल फर्जी मतदान मत हो, हमारी कोशिश है। हम अपने मुसलमान बंधुओं से भी बात कर रहे हैं, लोगों से अपील भी कर रहे हैं कि लोकतंत्र कलंकित मत हो। लेकिन हमारी आशंका सही निकली है। उनतीस नंबर वार्ड में जाके पीठासीन अधिकारी से पूछो कि वहाँ ओरिजिनल वोटर पहले पहुँचा, उससे पहले उसका वोट डल चुका था।
तो आज आप लोग इस वार्ड में आए हैं, क्या आप लोगों को फीडबैक क्या मिला, आप लोगों के पास क्या जानकारी है?
भाई, हम एक वार्ड के लिए नहीं बैठे हैं यहाँ पे, हम अभी घूमेंगे सब तरफ। हमारा यहाँ बैठने का मतलब ये है कि फर्जी मतदान मत हो बस। और मुसलमान भाइयों से भी मैंने कहा है कि फर्जी मत नहीं करना चाहिए, अच्छी बात नहीं है। किसी के बहकावे में आके हम लोग आपसी भाईचारा को ख़त्म मत करें, समझ रहे हैं ना। पिता पुत्र की जो जोड़ी है उसका आधार फर्जी मतदान है, फर्जी वोटर है, समझ रहे हैं ना। और इस खुलासे के बाद ये विधानसभा चुनाव दो साल बाद जो होगा उसमें पिता पुत्र की जोड़ी भर तो नहीं होगी, बाकी कोई दूसरा होगा।
बिल्कुल, तो लगातार इस बात की मॉनिटरिंग बीजेपी के नेता करे हुए हैं कि कहीं भी ऐसी स्थिति ना हो कि कोई फर्जी मतदान कर ले। हालांकि ऐसी कुछ शिकायतें जरूर आई हैं कि फर्जी मतदान हुआ है, लेकिन इन सब पर बीजेपी की टीम ने नज़र बनाई हुई है और जिस वार्ड में सबसे ज़्यादा आशंका थी वहां आप देख पा रहे हैं कि सारे बीजेपी के प्रमुख नेता कुर्सी डालकर बैठे हुए हैं।